अभिनेता सिधार्शुकला की हाट अटैक से मौत हो गई है मुंबई पुलीस के सूतरोज ने बताया अभिनेता सिधार्शुकला के शरीर पर कोई चोट नहीं आई है बॉलिवुड के सूपरस्टार और बिग बॉस के होस्ट सलमान खान ने भी सोशल मीडिया पर सिधार्शुकला के निधन पर शोक व्यक्त किया है सिधार्शुकला के परिवार ने मुंबई पुलीस को बताया है कि उनकी मौत में कोई साजिश नहीं है वो नहीं चाहते हैं कि एक्टर की मौत को लेकर अफवा उड़े सिधात को आखरी बार उनकी मा के साथ रात में वॉक करते दिखा गया था वो अपनी मा से बेहद करीब थे उनकी मौत के बाद उनके सभी दोस्त उनकी मा के पास मौजूद है मुंबई पुलिस ने सिधात शुकला की मा, बेहन और जीजा का बयान दर्ज कर लिया है हाला कि सिधात के परिवार ने उनकी मौत पर किसी तरह की कोई आशंका नहीं जताई है सिधात शुकला की मौत से शैनास गिल को बड़ा जटका लगा है उनकी हालत ठीक नहीं बताई जा रही है कियारारवानी ने सोशल मीडिया पेज पर लिखा है कि भगवान ये दिल तोड़ने वाला है ओम ओम आपकी आत्मा को शांती दे उनके परिवार और प्रियजनों के प्रती मेरी गहरी समवेदना फड़ा खान ने भी सिदार्शुकला के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए ट्वीट किया है कि वह लिखती है कि इस साल इसे ज्यादा खराब क्या हो सकता है सिदार्शुकला के दोस्त से दुश्मन बने असीम लियास भी उनके घर मौजूद थे और बिग बॉस 13 में सिदार्श असीम को हरा कर विनर बने थे शैनाज ने जैसे ही सिदार्श के निधन की खबर सुनी तो वह तुरंथ ही कूपर हॉस्पिटल पहुँच गई थी शैनाज गिल और सिदार्श की जोड़ी को लोग बहुत पसंद करते थे दोनों एक दूसरे के साथ अकसर नजर आया करते थे और हम यही कहना चाहेंगे इश्वर उनकी आत्मा को शान्ती दे कि अपकर बहुत आत्मा के चाहेंगे बधियोध स्टेट कि साथ दोना का चाहे हुआ है